हेलो प्यारे बच्चों, आज हम कर रहे हैं वर्कशीट नंबर टू, जो कि आपकी विज्ञान की वर्कशीट है और ये एट्थ क्लास के लिए वर्क है। तो ये आपको बुधवार को मतलब 16 सितंबर को मिल जाएगी। तो वर्कशीट कैसे शुरू करनी है? सबसे पहले आप ऊपर वर्कशीट का नंबर डालेंगे, ये रहा आपका नंबर। फिर क्ला डेट डालेंगे, फिर अपना नाम लिखेंगे और आपके सब्जेक्ट टीचर का नाम लिखेंगे, बस, और वर्कशीट शुरू कर देंगे। तो वर्कशीट किसके ऊपर है? वर्कशीट है सूक्ष्म जीव पर। हमने पहले भी सूक्ष्म जीव की वर्कशीट पढ़ी थी, उसी पर ही है। सूक्ष्म जीव क्या होते हैं? बहुत छोटे जीव जो हमारी आंखों से दिखाई भी नहीं देते, ठीक है। सूक्ष्म जीवों की हमारे जीवन में महत्वपूर्ण भूमिका भी है। हम ये कह देते हैं सूक्ष्म जीव हैं, बहुत छोटे हैं, कुछ बेकार भी होते हैं, जैसे कि कोरोना की बीमारी जो है वो कोविड नाइन्टीन नाम के सूक्ष्म जीव से हुई है, ठीक है। तो सूक्ष्म जीव जो होते हैं वायरस से हुई है वैसे बेटा वो, तो सूक्ष्म जीव हमारे जीवन में महत्वपूर्ण भूमिका भी रखते हैं। सूक्ष्म जीव हमारी बहुत सी खाने की वस्तुओं को बनाने में मदद करते हैं, साथ ही इनका उपयोग विभिन्न कार्यों के लिए भी होता है, जैसे चीज़ बनाने में, ब्रेड बनाने में। जब हम सब्जियां वगैरह जैसे कूड़ेदान में डाल दी, उसके बाद उसको मिट्टी में दबाने से पहले उसमें केचुए डाल देते हैं, है ना। थोड़े दिनों बाद खाद तैयार हो जाती है, उसमें भी क्या लग जाते हैं बेटा? सूक्ष्म जीव। इसके अलावा जो औषधियाँ बनती हैं, एंटीबायोटिक्स बनती हैं, वो भी सूक्ष्म जीवों से ही बनती हैं। और किस काम आता है? पौधे के अंदर नाइट्रोजन को पहुंचाने के लिए भी उसकी जड़ों में, यहाँ दिख रहा है नोड्यूल्स एंड लिखा हुआ है, हाँ, उसकी जड़ों में, लेगुमिनस प्लांट की जड़ों में छोटे छोटे बैक्टीरिया होते हैं बेटा, जो नाइट्रोजन को पकड़ के मिट्टी में मिला देते हैं। नाइट्रोजन वायु में रहती है, वो एक गैस है, ठीक है। इनके अलावा और किस में काम आती है? अचार बनाने में, डोसा बनाने में, इडली बनाने में सूक्ष्म जीव काम आते हैं, अल्कोहल बनाने में। कृषि में मृदा की उर्वरता को बढ़ाने के लिए भी सूक्ष्म जीवों का ही प्रयोग होता है, ठीक है। मतलब कृषि के लिए मृदा मिट्टी को और अधिक उपजाऊ बनाना है, तब भी किसका प्रयोग होता है? सूक्ष्म जीवों का। इसीलिए किसान खेत के अंदर बेटा एक बार कोई सब्जी उगाने के बाद जो भी कुछ एक खेती कर रहा है, उसके बाद वो दालों की खेती ज़रूर करता है, जिससे कि सूक्ष्म जीव उसकी मिट्टी की उर्वरता को बढ़ा दें और वो दालों की, दाल की जड़ों में, जो पौधे की जड़ होती है उसमें रहते हैं ये सूक्ष्म जीव। चलिए, पिंकी ने अपनी अध्यापिका से पूछा, मैम दही सूक्ष्म जीव की मदद से बनती है? वो कहती हैं, लेकिन मैंने देखा नहीं।
मैंने देखा है कि आप कह रहे हो कि दही जो है सूक्ष्म जीवों की मदद से बनती है। क्या ऐसा है? लेकिन मैंने तो अपनी माँ को देखा है कि मम्मी रात को हल्का गर्म दूध में थोड़ा सा दही डाल देती है और सुबह तक दही तैयार हो जाती है। आप कह रहे हो सूक्ष्म जीव से बनी, वो कैसे होता है? देखो, अब टीचर ने पिंकी को समझाया। देखो, दही में लैक्टोबैसिलस नामक जीवाणु होता है। ठीक है, कौन सा जीवाणु है बेटा? लैक्टोबैसिलस। इसीलिए थोड़ा सा दही दूध में मिलाने पर वह जीवाणु उचित तापमान पर जनन कर सके। ठीक है तो दही में कौन सा जीवाणु है? लैक्टोबैसिलस। अब उस जीवाणु को बढ़ना है धीरे धीरे पूरे दूध के अंदर फैलना है। तो क्या करते हैं हम, हल्का सा उसको गर्म करते हैं, दूध को तेज़ गर्म में भी दही नहीं बनती, हल्का सा गर्म करते हैं और फिर रख देते हैं। क्यों? जिससे कि उसमें जो जीवाणु है वो धीरे धीरे वृद्धि कर सके, एक से दो, दो से तीन, उसमें जनन हो सके। लेकिन ध्यान रहे, दही बनाने के लिए दूध ना तो बहुत गर्म होना चाहिए, ना ही बहुत अधिक ठंडा होना चाहिए। वह केवल कैसा होना चाहिए? हल्का गुनगुना होना चाहिए। ठीक है, चलो अब इसके प्रश्न उत्तर करते हैं। सारे बच्चे रेडी हैं प्रश्न उत्तर के लिए? पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन है आपका, चलिए पहला क्वेश्चन है, दूध से दही कैसे बनाया या जमाया जाता है? दही बनाने के लिए कौन सी दो चीज़ों की आवश्यकता होती है? तो आंसर लिखेंगे, दूध से दही जीव सूक्ष्म जीवों की मदद से बनाया जाता है। दही बनाने के लिए हल्का गर्म दूध और थोड़ा सा दही चाहिए होता है। थोड़ा सा दही चाहिए होता है। ये दो बार थोड़ा थोड़ा लिखा था बेटा, एक को काट दिया मैंने। ठीक है, तो कैसे लिख कर रखा था दूध से, इसमें ये भी लिख सकते हो, दूध से दही जमाने के लिए दूध को हल्का गर्म करके उसके अंदर थोड़ा सा दही डाला जाता है, रात भर उसको छोड़ दिया जाता है और सुबह उसमें दही बन जाती है। दही में कौन सा जीवाणु पाया जाता है? दही में लैक्टोबैसिलस नाम का जीवाणु पाया जाता है। अगला क्वेश्चन, सूक्ष्म जीव के कोई चार उपयोग लिखिए। सूक्ष्म जीव का उपयोग चीज़ बनाने में, ब्रेड बनाने में, अपशिष्ट पदार्थ का अपघटन करने के लिए और औषधि बनाने के लिए प्रयोग होता है। आपको दूध से बनी कौन सी चीज़ें पसंद हैं और खाने में उससे खुशी मिलती है? तो मुझे तो बेटा दूध से बने ब्रेड, दही अच्छी लगती है, ब्रेड अच्छी लगती है, मिठाइयाँ अच्छी लगती हैं और उनको खा के मुझे खुशी भी मिलती है। तो ये थी आपकी वर्कशीट नंबर टू। सभी बच्चे मॉर्निंग में वीडियो देखें, वर्कशीट के आंसर्स फटाफट लिखकर भेज दें। फिर भी कुछ नहीं समझ में आता तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा।